Dread Dread ka hindi में अर्थ होता है डरना, डर से डरना, भय, डरावना, शंका, खौफ या फिर आतंक। इसका मतलब है किसी भी चीज़ से जब आप डरते हैं या फिर आपको डर लगता है या आप भयभीत हो जाते हैं या किसी भी चीज़ से आपको खौफ हो जाता है तो उसे हम इंग्लिश में कहते हैं Dread. आपके डर को हम इंग्लिश में कहते हैं Dread. एक बार इन सेंटेंसेस को पढ़ लेते हैं। Dread is produced by a powerlessness. भय शक्तिहीनता से उत्पन्न होता है। He has always stood in dread of his father. वह हमेशा अपने पिता के खौफ में खड़ा रहा है।
अपनी इंग्लिश को और अच्छा करने के लिए आप हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर और भी वीडियोस देख सकते हैं और आगे आने वाली ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।